गरीब सवर्णों को मोदी सरकार का चुनावी तोहफा। जी हां, नमस्कार, स्वागत है आपका MP News के खास कार्यक्रम में। आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। और लोकसभा चुनाव आने से पहले ही मोदी सरकार ने गरीब सवर्णों को एक चुनावी तोहफा दिया है और इस तोहफे ने सभी को चौंका दिया है। हमारे संवाददाता राहुल इस वक्त हमसे जुड़े हुए हैं। राहुल, बताइए कि मोदी सरकार ने किस तरह का ये तोहफा दिया है और गरीब सवर्णों के लिए ये किस तरह से चौंकाने वाली बात साबित हुई है और कैबिनेट ने इसको मंजूरी भी दे दी है, ये भी कहा जा रहा है। तो क्या है ये पूरा मामला?
जी, निश्चित तौर पर नम्रता, एक बड़ी खबर आ रही है दिल्ली के गलियारों से, क्योंकि यहाँ की कैबिनेट कैबिनेट की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार ने गरीब सवर्णों को बड़ा ही एक तोहफा दिया है। कई लोग इसे चुनावी तोहफा कह रहे हैं, लेकिन अभी जिस प्रकार से कैबिनेट ने एक मंजूरी दी है उसके तहत 10% गरीब सवर्णों को सरकारी नौकरी और सरकारी बाकी जो शिक्षण संस्थान है यहाँ पर जो है आरक्षण मिलेगा, एंट्री पर आरक्षण मिलेगा। तो कुल मिलाकर नरेंद्र मोदी का ये इसे मास्टर स्ट्रोक कहा जा रहा है लोकसभा चुनाव को मद्देनजर। तो एक चौंकाने वाला जिसको कहते हैं कि एक डिसीजन लिया है नरेंद्र मोदी सरकार ने, क्योंकि नरेंद्र मोदी की जो छवि है वो ये मानी जाती है ये कुल मिलाकर सबको चौंकाने वाले निर्णय लेते हैं। यदि हम पहले भी बात करें तो एक नोटबंदी भी उन्होंने इस तरह से किया था जिसको किसी की जानकारी नहीं थी और रातों रात नोटबंदी का फैसला लिया गया था। उसी तर्ज पर नरेंद्र मोदी स्टाइल कर सकते हैं इसे कि एक बार फिर किसी को खबर नहीं थी, मीडिया की नज़र लगातार गड़ी हुई थी कि क्या कुछ कहने करने वाली है मोदी सरकार आने वाले दिनों में, क्योंकि लोकसभा चुनाव बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही नज़दीक है। ऐसे में कयास लगाए जा रहे थे कि राम जन्मभूमि पर कोई बड़ा फैसला होगा, लेकिन नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर सबको चौंकाते हुए गरीब सवर्णों के हक में एक बड़ा फैसला लिया है। कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, अब से गरीब सवर्णों को 10% आरक्षण मिलेगा।
जी बिल्कुल, जैसा कि राहुल आपने बताया कि भारतीय जनता पार्टी अभी तक ये सोचकर चल रही थी कि राम जन्मभूमि का फैसला लाकर वो पार्टी को मजबूत बना पाएगी, मास्टर स्ट्रोक ला सकेगी, वो पार्टी के लिए पार्टी को मजबूत कर सकेगी, लेकिन वहीं अब नरेंद्र मोदी ने ये जो फैसला किया है, इस तरह इसके माध्यम से कितनी मजबूत होगी भारतीय जनता पार्टी की स्थिति लोकसभा चुनाव के मद्देनजर?
जी, निश्चित तौर पर नम्रता, यदि हम भारत की बात करें तो भारत में सभी जातियों का संतुलन बनाना राजनीति, कोई भी राजनीतिक पार्टी है उसके लिए एक अहम माना जाता है। वहीं भारतीय जनता पार्टी जब से शुरू हुई है तब से इसे सवर्णों की पार्टी कहा जाता है या ब्राह्मण बनियों की पार्टी कहा जाता है। ऐसे में पिछले कुछ समय से जिस प्रकार मध्य प्रदेश इलेक्शन के रिजल्ट्स आए, जहां पर माइका लाल और आरक्षण विरोधी जिस तरह की गतिविधियां चली थी और कहें कि सवर्ण कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से नाराज था, एक उसका वोट बैंक माना जाता था। और अगर हम मध्यम वर्ग की बात करें, जो कि मध्यम वर्ग में किसी जाति विशेष से नहीं बोल रहा हूं, मध्यम वर्ग का मतलब होता है वो आम आदमी जो अपनी जरूरत की चीजें जुटाने में दिन से लेकर रात तक लगा रहता है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी का बड़ा ही मजबूत वोट बैंक माना जाता था, लेकिन कुछ समय से जिस तरह के जो एस टी एस सी अगर एक्ट में जो संशोधन की बात कहें या जिस तरह की पिछले अगर विधानसभा चुनाव की बात करें तो एक नेगेटिव वे भारतीय जनता पार्टी की तरफ चल रही थी, उसी को पॉजिटिव वे में कन्वर्ट करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इसे मास्टर स्ट्रोक कहा जा रहा है। वहीं बिल्कुल आपका जो प्रश्न था, बिल्कुल इससे सहमत हूं कि आने वाले दिनों में जो लोकसभा इलेक्शन है उस पर इसका बड़ा ही असर देखने को मिलेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं बार बार ये मुद्दा राज्यों के अलग अलग गलियारों से उठता रहा था कि आखिर गरीब सवर्ण की क्या गलती है, क्या क्यों उसे आरक्षण न दिया जाए। उस पर प्रधानमंत्री मोदी की पूरी टीम ने लगातार गहन चिंतन किया और आखिरी समय पर एक बड़ा ही तोहफा दिया है। बहरहाल अभी तक जो बात आई है कि 10 प्रतिशत सवर्णों को आरक्षण मिलेगा, जिससे भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि आने वाले लोकसभा इलेक्शन में मजबूत होते दिखाई देगी। वहीं एक अभी ताज़ा अपडेट आ रही है कि इसके लिए मंगलवार को जो है संसद में संविधान संशोधन विधेयक आएगा, जिसके दौरान 10 प्रतिशत जो ये आरक्षण दिया जा रहा है इसको ऐड किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये भी पूरी तैयारी में जो कहें केंद्र सरकार की या मोदी सरकार की पूरी तरह से इसकी पूरी प्लानिंग हो चुकी थी और अभी उन्होंने एन मोमेंट पर इसको लॉन्च किया है। तो कुल मिलाकर मध्य प्रदेश नहीं, पूरे राष्ट्र की राजनीति की गलियारों में चर्चा तेज हो गई है कि आखिर ये मास्टर स्ट्रोक किसी को पता नहीं पड़ा और चुनाव के एन वक्त पहले ये जो जो मास्टर स्ट्रोक है नरेंद्र मोदी का वो सामने देखने को मिला है। बहरहाल इसका जरूर फायदा होगा, चूंकि मध्य प्रदेश कहें या पूरा देश कहें, अलग अलग सवर्ण आंदोलन से आरक्षण को लेकर मांग लग, लगातार बनी हुई थी। ऐसे में गरीब सवर्ण को टारगेट करके भारतीय जनता पार्टी ने सबको चौंका दिया है।
जी बिल्कुल चौंका दिया है नरेंद्र मोदी ने ये फैसला लाकर, और जैसा कि राहुल ने बताया कि बहुत ही गहन चिंतन के बाद नरेंद्र मोदी ने ये फैसला किया है और इस फैसले से गरीब सवर्णों को निश्चित है एक तोहफे के रूप में ये फैसला साबित होगा। ले, लेकिन राहुल, इसके साथ ही एक सवाल और यहाँ पर सामने आता है कि मोदी सरकार ने ये फैसला तो किया है और कैबिनेट ने इसे मंजूरी भी दे दी है, लेकिन देखा जा रहा है कि मोदी विरोधी भी काफी पार्टियां हैं, तो क्या किस, किसी तरह की अड़चन आ सकती है मोदी सरकार के इस फैसले के खिलाफ?
जी निश्चित तौर पर नम्रता, जैसे संविधान की जो हमारी मूल भावना रहती है कि पक्ष और विपक्ष सबको अपनी बात रखने का एक अधिकार होता है। जब ये कैबिनेट का जो है विधेयक भारतीय जनता पार्टी लाएगी, यदि कोई पार्टी इसका विरोध करेगी तो कुल मिलाकर वो सीधे से अगर हम बारेंगे तो रडार पर आ जाएगी, जो पार्टी सवर्णों की रडार पर आ जाएगी, उनके टारगेट पर आ जाएगी और कई कुल मिलाकर उनको एक नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो यदि कोई पार्टी या कोई राष्ट्रीय पार्टी या बड़ी पार्टी इसका विरोध करती है तो सीधा उसका लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा, चूंकि एक प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने सवर्णों के हित में एक बड़ा बड़ा ही एक सौगात दी है। तो ऐसे में जो भी इसका विरोध करेगी कुल मिलाकर उसको अपने राजनीतिक तौर पर नुकसान और क्षति उठाना पड़ सकती है। वहीं यदि हम कानून की अड़चनों की बात करें तो भारत में 50 प्रतिशत आरक्षण पहले से ही दिया जा रहा है अलग अलग वर्गों को। तो ऐसे में ये जब प्रतिशत दस प्रतिशत अलग से लागू किया जाएगा तो निश्चित तौर पर इस पर जो है संविधान को संशोधन लाना पड़ेगा, विधेयक पारित करना होगा, उसके बाद ही इसको पूरी तरह से लागू किया जाएगा। वहीं आपने अड़चनों की बात करी तो निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में तो साफ होगा कि किस प्रकार की अड़चन है। ये अगर कानून लागू हो जाता है या कानून बनाकर इसको विधेयक को संशोधित कर लेती है, इसके बाद भी अंतरिम जो फैसला रहता है वो सुप्रीम कोर्ट का रहता है। सुप्रीम कोर्ट में जो संविधान की बेंच है वो संविधान बेंच में जो एक याचना होती है कि इस पर दोबारा इसको सोचा जाए, इस पर मंथन किया जाए, पुनर् जो ये जो याचना रहती है तो उस पर भी एक, एक कुल मिलाकर जो होता है मंथन हो सकता है और वो अड़चने आ सकती। बहरहाल ये सब आगे की बातें हैं, अभी क्या होता है क्या कुछ होता है, लेकिन कुल मिलाकर नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर अपनी राजनीति से सबको चौंकाया है और ये मास्टर स्ट्रोक साबित होगा, ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, मास्टर स्ट्रोक साबित होता है या नहीं ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल कब इसे पक्की मोहर लगेगी इस फैसले पर ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन मोदी लहर जो अब तक धुंधला गई थी, धुंधली धुंधली नजर आ रही थी, जैसा कि विधानसभा चुनाव में हमने देखा है, लेकिन अब मोदी सरकार ये फैसला लाकर किस तरह से अपनी इस लहर को कायम रख पाने में सफल होते हैं ये देखने वाली बात होगी। ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. नमस्कार।